Good morning students, welcome to RCI Edu Hub online classes. Artificial control, कृत्रिम नियंत्रण। कीट जो है उनका किस प्रकार से कृत्रिम नियंत्रण किया जा सकता है, तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे कृत्रिम नियंत्रण होता क्या है। अभी पिछला जो वीडियो था, पिछली क्लास के अंदर हमने पढ़ा नेचुरल कंट्रोल, जिसमें प्रकृति जो कारक थे उनके द्वारा कीटों का स्वतः ही नियंत्रण हो रहा था। लेकिन प्रकृति के द्वारा यदि कीटों का नियंत्रण नहीं होता है तो उसके आगे मानव जो है, मानव हस्तक्षेप द्वारा कीटों का नियंत्रण किया जाता है, उसे कृत्रिम नियंत्रण कहते हैं। मानव के द्वारा विभिन्न विधियों के माध्यम से कीटों का नियंत्रण किया जाता है, उसे कृत्रिम नियंत्रण कहते हैं। अब यहाँ पर कुछ ऐसी जानकारियाँ होती हैं जिनकी आवश्यकता होती है। ऐसी कौन सी जानकारी है जिनकी कृषकों को या किसानों को वो जानकारी होना ज़रूरी है, जिससे कि वो क्या कर पाएँ, कृत्रिम नियंत्रण। यानी कि कीटों के बारे में कुछ ऐसी जानकारियाँ होती हैं जिनके बिना किसान उनका नियंत्रण नहीं कर सकता। इसलिए कीटों के समन्वय और उनके नियंत्रण के लिए आवश्यक जो जानकारियां हैं जो कि किसानों को होनी चाहिए वो निम्न प्रकार से हैं। एक क्वेश्चन के माध्यम से भी अपन इसको समझ सकते हैं। यहाँ पर अपन क्वेश्चन बना सकते हैं कि सफलतापूर्वक कीट नियंत्रण हेतु किन कारकों की पूर्व जानकारी एवं समन्वय आवश्यक है। तो यहाँ पर सबसे पहले जीवन चक्र, कीट जो होता है उसका जीवन चक्र किस प्रकार का है उसको समझना बहुत ही आवश्यक है। इसी के साथ कीट की प्राकृतिक और मौसमी इतिहास जो होता है उसकी जानकारी होना, स्वभाव, कीट का स्वभाव किस प्रकार का है, कौन सी अवस्था में जाकर वो क्षतिग्रस्त या नुकसान पहुंचाता है, रहन सहन, उसका रहन सहन क्या है जिससे उसके ऊपर अटैक करके उसको नष्ट किया जा सके, या कौन सी विधि का उसके ऊपर उपयोग करके उनको नियंत्रित किया जा सकता है, क्षति किस प्रकार से वो क्षति पहुंचाता है, प्राकृतिक शत्रु, प्रकृति के अंदर ऐसे कौन से जीव हैं जो उनको नुकसान पहुंचाते हैं या उनको कीटों को भोजन के रूप में भी खाते हैं, तो उन प्राकृतिक शत्रुओं का भी हमें ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब हमें पता रहेगा कि प्राकृतिक शत्रु कौन से जीव हैं तो उन जीवों को प्रोत्साहित या प्रोत्साहन करके उनकी संख्या में वृद्धि करेंगे, तो वृद्धि करते हैं तो वे स्वतः ही कीटों को खाकर नष्ट कर देते हैं। तो इस प्रकार से इनकी जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है। इसके अलावा वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन जो होता है कीट का उसकी जानकारी होना, आकृति विज्ञान की जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद प्रभावी विधि का चयन करना। यदि हमें इन बातों का यदि सभी का पता है तो हम उस नतीजे पर पहुंच जाते हैं कि कीट के ऊपर कौन सी विधि प्रभावी होगी, क्योंकि कीट नियंत्रण की बहुत ज़्यादा विधियां हैं, सभी को हम उनको ऊपर लागू करके हम रिजल्ट्स नहीं निकाल सकते। हमें पहले से पता होना चाहिए कि कौन से कीट के ऊपर कौन सी जो विधि है वो प्रभावी होगी, हम प्रयोग उनके ऊपर नहीं कर सकते। प्रयोग कहाँ करना है, हमें इन बातों का ध्यान रखना है कि कीट जो है उससे संबंधित जितनी भी जानकारियां हैं यदि वो हमारे पास में हैं तो हम प्रभावी विधि का उपयोग उनके ऊपर कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा पॉइंट आता है कि प्रभावी विधि का चयन करें और उनको नियंत्रित किया जा सकता है। आर्थिक सीमांत और आर्थिक क्षति स्तर का निर्धारण होना चाहिए, यानी कि कीट जो होता है वो किस प्रकार से या कितनी क्षति पहुंचाता है, वो स्तर जो होता है वो हमें पता होना चाहिए, उसका निर्धारण करना चाहिए कि जो नियंत्रण की विधि हम अपना रहे हैं उसके अंदर उसकी सीमा क्या है, क्षति करने की कहाँ तक उनका नुकसान होगा, उनका निर्धारण होना इसमें ज़रूरी है, पता होना चाहिए। अब इसके बाद में पॉइंट आता है, इसमें स्टार पॉइंट नोट पॉइंट है, क्वेश्चन भी बन सकता है यहाँ पर कि कीट नियंत्रण की सफलता जो होती है वो किसके ऊपर निर्भर करती है। यहाँ पर हम कृत्रिम नियंत्रण जो पढ़ रहे हैं तो इसके अंदर क्वेश्चन और बन सकता है यहाँ से कि कीट नियंत्रण की जो सफलता है वो किन कारकों पर निर्भर करती है। तो यहाँ पर इसका आंसर यहाँ से ये आ जाएगा, कीटों को प्रभावित करने वाले कारक जैविक हो सकते हैं या फिर अजैविक हो सकते हैं। तो इन कारकों के ऊपर ये निर्भर करता है कि कीट नियंत्रण कितना सफल होगा। इसी के साथ कीट एवं फसल की जैविकी, कीट और फसल की जैविकी और वहाँ का पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है, इन सभी बातों के ऊपर ये निर्भर करता है कि कीट नियंत्रण की जो विधि है वो कितनी सफल हो पाएगी। तो कीट नियंत्रण की सफलता किन बातों पर निर्भर करती है वो हमारे पास में यहाँ से आ जाएगा, कीटों के प्रभावित करने वाले कारक, कीट एवं फसल की जैविकी और पारिस्थितिकी। तो यहाँ पर हमारे पास में एक क्वेश्चन भी बनता है और हम इसको इस प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास में दो क्वेश्चंस थे जो यहाँ कंप्लीट होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो तो सफलतापूर्वक कीट नियंत्रण हेतु किन किन कारकों की पूर्व जानकारी और समन्वय आवश्यक है, वो यहाँ तक हो जाएगा। और उसके बाद में आता है हमारे पास में कि कीट नियंत्रण सफलता किसके ऊपर निर्भर करती है। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चंस जो हैं वो कंप्लीट होते हैं। धन्यवाद।